हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमरजीत और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel platform of study पे। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में Engine_CoolingSystem के बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे, क्योंकि आज मैं थ्योरी कराऊंगा, इस पर भी जो क्वेश्चन होंगे वो मैं कल कराऊंगा, मेरा स्टाइल सबको पता ही है, ठीक है ना। और मैं कल भी आपको Engine_CoolingSystem पढ़ाने वाला था, लेकिन मेरा शेड्यूल इस समय इतना बिजी चल रहा है फ्रेंड, मैं क्या आपको बताऊँ। जय जैसे मैंने आपकी आज की ये वीडियो मैंने बनाई है, मैं ही जानता हूँ कितनी मेहनत करके मैंने आपके लिए वीडियो बनाई है। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा और चीज़ों समझते हुए आगे बढ़ते चलिएगा, क्योंकि थ्योरी समझना बहुत ज़रूरी है, तभी इस पर आधारित क्वेश्चन आप कर पाएंगे, ठीक है ना। और यही कहना है। तो चलिए हम आज की वीडियो शुरुआत हम करते हैं। इससे पहले जो लोग मेरे चैनल फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा, ताकि आपको वीडियो नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो जाए। तो ठीक है, तो अब हम पढ़ते हैं Engine_CoolingSystem। कूलिंग सिस्टम क्या है, इसकी जरूरत हमको क्यों पड़ी है, क्या इसके एडवांटेज है, क्या इसके डिसएडवांटेज है, तो आज हम सब इसमें डिस्कशन हम करेंगे, ठीक है ना। तो पहला हमारा है introduction of Engine_CoolingSystem। तो इसके बारे में जान लेते हैं पहले है क्या चीज़ है कूलिंग सिस्टम, ठीक है ना। तो इंजन में जो कंबशन चैम्बर का तापमान 500 डिग्री सेंटीग्रेड से 2500 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है। अब ये कंबशन चैम्बर का मतलब क्या हुआ, जहाँ पे डीजल आपका जल रहा है, जहाँ पे इग्निशन आपका हो रहा है, डीजल आपका जल रहा है, जहाँ बहुत सारी एयर आपकी कंप्रेस्ड है डीजल इंजन में खासकर, तो वहाँ बहुत हाई टेम्परेचर होता है। जब हाई टेम्परेचर होगा तो कितना होता है, 500 से लेके 2500 डिग्री सेंटीग्रेड तक। आप सोच सकते हैं कितना ज़्यादा हाई टेम्परेचर है, ठीक है ना। अब जब हाई टेम्परेचर होगा तो हमें ठंडा तो करना पड़ेगा ना उस चीज़ को। अगर ज़्यादा हाई टेम्परेचर बढ़ते जाएगा तो, तो हमारी एफिशिएंसी खत्म हो जाएगी गाड़ी की, हमारी गाड़ी खराब हो जाएगी, ठीक है। और क्या होता है, इससे इंजन एवं इसके पार्ट्स अत्यधिक गर्म हो जाते हैं। आप सबको पता ही है इंजन में क्या है, सब लोहे का लोहा ही है, और लोहे की खासियत होती है, धातु की खासियत होती है। क्या खासियत होती है उसकी खासियत? उसकी खासियत ये होती है कि तापमान बढ़ने पर वो अपना वही बढ़ता है। धातु क्या होती है, फैलती है। इसलिए आपने देखा हो जो रेलवे की पटरी वगैरह होती हैं सब धातु की होती हैं, उसके बीच में गैप छोड़ा जाता है। क्यों गैप छोड़ा जाता है? अगर वो गैप नहीं हम छोड़ेंगे तो जब ट्रेन उसमें चलती है पटरी में, तो पटरी क्या होती है, उसमें हीट मिलेगी। जब उसको हीट मिलेगी तो वो फैलेगी, अगर वो फैलेगी तो अगर उसको स्पेस नहीं मिलेगा तो वो क्या होगा, पटरी टेढ़ी मेढ़ी हो जाएगी। इससे क्या होगा, ट्रेन हादसा हो जाएगा और कितने लोग जान माल का नुकसान हो सकता है हमारा, ठीक है। तो इसी को ध्यान रखते हुए हम कूलिंग सिस्टम हम काम करते हैं इंजन के अंदर, ठीक है ना। तो इंजन के तापमान को कम करके इसको ऑपरेटिंग टेम्परेचर से ठंडा करने का कार्य कूलिंग सिस्टम का होता है। अब इंजन का ऑपरेटिंग टेम्परेचर से मतलब क्या है कि जितना उसको गर्म होना चाहिए हमें बस उस उतने ही लेवल तक उसको गर्म रखना है। सपोज that कोई चीज़ उसका जो टेम्परेचर माना टेम्परेचर है वो 70 डिग्री है, तो 70 डिग्री पे ही लाके हमें उसको काम कराना है। उससे ज़्यादा टेम्परेचर होगा तो क्या होगा, वो दिक्कत करेगा हमको, कम होगा, ज़्यादा कम भी होगा तब भी दिक्कत करेगा। तो इंजन को ना ज़्यादा गर्म होना चाहिए और ना ज़्यादा ठंडा होना चाहिए, ठीक है ना। ज़्यादा गर्म होगा तब तो दिक्कत है ही, और ज़्यादा ठंडा होगा तब भी वो ज़्यादा ढंग से काम नहीं कर पाएगा, वो उसकी मशीन इतना काम नहीं कर पाएंगे, ठीक है ना। देखो ना ठंड में कितनी दिक्कत होती है गाड़ी स्टार्ट करने में, खासकर जो बाइक वगैरह होती हैं, उसका रीज़न यही होता है, ठीक है ना। तो गर्म करना पड़ता है नहीं, हम जो गाड़ी स्टार्ट करते हैं तो एक मिनट तक एक्सीलेटर देते हैं खूब गाड़ी का अपना, है धुआं निकलता है, खूब निकलता है। तो जैसे गाड़ी हमारे क्या क्यों ऐसा हम करते हैं, हम इसलिए करते हैं, इसके पीछे मैकेनिज्म ये है कि हम इंजन गर्म करते हैं। जब इंजन गर्म होगा तभी उसके अंदर जो प्रोसेस पूरा है सब चालू करेगा, जो भी ऑयलिंग वगैरह है सब चालू हो जाएगा, ठीक है ना। अब क्या है need of engine cooling system. अब हमें इसकी जरूरत क्यों पड़ी, आखिर में Engine_CoolingSystem की जरूरत हमको क्यों पड़ी, मैंने आपको समझा दिया हमें इसकी जरूरत क्यों पड़ी है। तो यदि कूलिंग सिस्टम नहीं होगा तो इंजन ओवरहीट हो जाएगा, जाहिर सी बात है। अब कोई चीज़ का टेम्परेचर का 100 डिग्री है, अब वो ज़्यादा गर्म हो जाएगा तो दिक्कत तो करेगा ना, पता लगा उसका टेम्परेचर 150 डिग्री पहुंच गया, टेम्परेचर उसका 100 डिग्री पास है लेकिन डेढ़ सौ दो सौ डिग्री पहुंच गया तो दिक्कत करेगा हमको, काम में प्रॉब्लम आएगी हमारे, ठीक है ना। तो क्या होगा, इंजन ओवरहीट होने के निम्नलिखित दुष्परिणाम होंगे, उसके कुछ परिणाम निकलेंगे जो गलत परिणाम होंगे, डिसएडवांटेज होंगे हमारे लिए। अब वो क्या होंगे, इंजन के पार्ट्स जैसे कि पिस्टन, सिलेंडर, वाल्व आदि गर्म होकर फैलेंगे जिससे यह सीज हो जाएंगे। आप सबको पता है पिस्टन हो गया, सिलेंडर, वाल्व हो गया, सब क्या होता है, ये सब ये धातु के होते हैं। और धातु खासियत मैंने आपको बता दी, केमिस्ट्री में पढ़ा भी होगा आपने लोगों ने, साइंस के स्टूडेंट होंगे मैक्सिमम लोग, ठीक है। तो क्या होगा, वो फैलेंगे, जो फैलेंगे तो जाहिर सी बात है एक दूसरे ओवरलैप करेंगे तो खराब हो जाएंगे, खराब हो जाएंगे तो क्या होगा, आपका इंजन सीज हो जाएगा। जब सही से काम ही नहीं कर पाएगा तो इंजन सीज होना ही होना है आपका। और सुनते भी होंगे जो ड्राइवर लोग वगैरह होंगे, साथ ड्राइवर लोगों ने फॉर्म भर रखा है एच ई एम एम का, तो उनको पता होगा कितना उन लोगों की गाड़ी का इंजन सीज हो जाता है। आप सुनते भी होंगे यार मेरा इंजन सीज हो गया। तो इंजन सीज होने का रीजन यही था कि उनका जो इंजन है उसमें कूलिंग सिस्टम जो था उसने ढंग से काम ही नहीं किया, इस वजह से उनका इंजन सीज हो गया और उनके जेब पे पड़ गया चूना, बहुत बड़ा भारी चूना पड़ गया समझ लो। और जब इंजन सीज हो जाता है तो बहुत ज़्यादा पैसा लग जाता है सही कराने में समझ लो इंजन को, ठीक है ना। गर्म होकर फैलने के कारण पार्ट टेढ़े मेढ़े हो सकते हैं, बिल्कुल होंगे, जब लोहे की चीज़ टेढ़े मेढ़े तो होंगे ना, वही समझा दिया मैंने आपको। ओवर हीट के कारण इंजन वाल्व जल जाते हैं, इंजन वाल्व बेसिकली जलेंगे क्योंकि उनका जो हाइट, जब उनका एक निश्चित टेम्परेचर होता है वाल्व का कि उसे उतने ही टेम्परेचर तक वो अच्छा काम कर पाएंगे। जब उससे ज़्यादा उसका टेम्परेचर बढ़ जाएगा, तापमान बढ़ जाएगा, तो वो क्या होंगे, जल जाएंगे, जाहिर सी बात है। और क्या होता है, प्री इग्निशन, नॉकिंग, डेटोनेशन जैसी समस्याएं होती हैं। इग्निशन समझते ही होंगे, जब गाड़ी में स्टार्ट करते हैं उसको इग्निशन बोलते हैं, प्री इग्निशन, तो उसमें भी समस्याएं लग जाती हैं, ठीक है ना। डेटोनेशन में बहुत ज़्यादा समस्याएं लग जाती हैं। लुब्रिकेटिंग ऑयल पतला होकर सही लुब्रिकेशन नहीं कर पाएगा, जिससे पार्ट्स के बीच घर्षण बढ़ेगा और पार्ट्स जल्दी घिसकर खराब हो जाएंगे। अब देखते हैं ना, अब लुब्रिकेटिंग ऑयल डालते होंगे अपनी गाड़ी में, सब डालते हैं, हैं सब डालते हैं, वो क्या होता है, गाढ़ा गाढ़ा सा होता है। अब आपने इसके भी खासियत साइंस, इसमें भी साइंस, तो यहाँ पे साइंस क्या लग रहा है अब आपका, यहाँ पे ऑयल की जो भी द्रव होते हैं उनमें श्यानता होती है। श्यानता की खासियत क्या होती है, जितना कम टेम्परेचर रहेगा उतना ज़्यादा वो गाढ़ा होगा। अब जितना ज़्यादा गाढ़ा रहेगा तो उतना अच्छा काम करेगा वो लुब्रिकेटिंग ऑयल हमारा। लेकिन जब इंजन गर्म होगा तो कहीं ना ऑयल भी हमारा गर्म होगा, जब ऑयल गर्म होगा तो क्या होगा, पतला हो जाएगा, क्योंकि श्यानता उसकी क्या होगी, घट जाएगी। जब श्यानता घटेगी तो उतना पतला होते चल जाएगा। जब पतला होगा तो सही से पार्ट्स पे काम करेगा नहीं, लुब्रिकेटिंग सही से होगी नहीं, उससे क्या होगा, पार्ट्स क्या होंगे, आपस में रगड़ खाएंगे। और घर्षण से बचाने के लिए तो हम लुब्रिकेटिंग करते हैं कि घर्षण से बचाव रहे और हमारी मशीन ज़्यादा लंबे समय तक चले, ठीक है ना। तो क्या होगा, पार्ट्स क्या होंगे, घिस जाएंगे। जब ज़्यादा घिसेंगे तो ज़्यादा खराब भी जल्दी होंगे, जब जितने जल्दी पार्ट घिसेंगे उतना जल्दी पार्ट्स हमारे खराब हो जाएंगे, फिर हमको मेंटेनेंस गाड़ी कराना पड़ेगा, फिर हमारा खर्चा पड़ेगा हमारी जेब पे, ठीक है। तो इन्हीं सब चीज़ों बचाने हम कूलिंग सिस्टम का यूज, यूज हम करते हैं गाड़ी में, ठीक है ना। इंजन की एफिशिएंसी एवं फ्यूल इकोनॉमी भी प्रभावित होती है, बिल्कुल होगी यार। फ्यूल इकोनॉमी क्यों नहीं प्रभावित होगी आपकी, जब गाड़ी गर्म होगी तो डीजल भी तो सब ज़्यादा खाएगी, फिर माइलेज गाड़ी आपकी कम देगी, उससे एफिशिएंसी पे भी उसका असर पड़ेगा, तो आपको नुकसान तब भी उठाना पड़ेगा आपको, ठीक है ना।
इंजन से ऑयल लीकेज होने की संभावना बढ़ जाती है, जाहिर सी बात संभावना बढ़ेगी। इंजन की ज़्यादा गर्म होने पर उसके आसपास के हार्नेस के जलने की संभावना बढ़ जाती है। अब हार्नेस क्या होता है, इंजन देखते हैं ना बहुत सारी वायरिंग वगैरह होती है, हेडलाइट की वायरिंग होती है, रियर व्हील की वायरिंग होती है, सब सब वायरिंग करी जाती है, जिसमें लाइट वगैरह सब जलती है हमारे, ठीक है ना। तो वो क्या होता है, जलने की बहुत ज़्यादा, और जो भी न्यूमेटिक सिस्टम होता है सब वो हार्नेस के माध्यम से सब पास होता है पूरे गाड़ी के अंदर, चेचिस के अंदर जो चेचिस होती है गाड़ी की, ठीक है ना, तो उस पर भी उसका असर पड़ेगा, ठीक है ना। अब क्या होता है types of engine cooling system, अभी होते कितने प्रकार के हैं ये, ठीक है ना। तो कूलिंग सिस्टम में इंजन की गर्मी को किसी कूलिंग मीडियम द्वारा इंजन से निकालकर वातावरण में छोड़ा जाता है, ठीक है ना। यदि कूलिंग मीडियम, यह कूलिंग मीडियम मुख्यतः हवा या पानी होता है। वैसे एक ऑयल कूल्ड भी आता है, लेकिन वो ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है, ज़्यादा उपयोग हम हवा, एयर कूल्ड और Water Cooling System का ही उपयोग हम करते हैं, ठीक है ना। तो इस आधार पर कूलिंग सिस्टम दो मुख्यतः प्रकार, दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से मैंने आपको बता दिया। Air Cooling System यानी हवा के माध्यम से जो कूलिंग की जाती है, और Water Cooling System जो पानी के माध्यम से की जाती है। पानी का उपयोग हम क्यों करते हैं, क्योंकि साइंस में आपको पढ़ाया था ना कि पानी की जो होती है बेसिक ऊष्मा बहुत ज़्यादा होती है, तो इस वजह से उसका उपयोग हम करते हैं पानी का, ठीक है ना। अब क्या है Air Cooling System अब है क्या, इसके बारे में पढ़ते हैं क्या चीज़ है ये, इसका कहाँ उपयोग हम करते हैं, इस कूलिंग सिस्टम का उपयोग हम कहाँ पे करते हैं, क्या इसके फायदे के अनुसार हम पढ़ेंगे इसमें, ठीक है ना। तो Air Cooling System में हवा के द्वारा इंजन की गर्मी को वातावरण में छोड़ा जाता है, जिससे इंजन ठंडा होता है। सेम कॉन्सेप्ट है ब्रेकिंग सिस्टम वाला भी, यही कॉन्सेप्ट है हमारा। ब्रेकिंग सिस्टम में क्या था, जब घर्षण होता था हीट निकलती थी, जब हीट निकलती थी तो क्या होता था, उसको वातावरण छोड़ दिया जाता था। और वातावरण में तो ऑलरेडी इतना बड़ा वातावरण है, वो गर्मी क्या करता है, वो शोषित कर लेता है। तो वही हाल इसमें भी होता है, हवा क्या करती है, इंजन से गर्मी होती है वो खींच लेती है और वातावरण में छोड़ देती है, इससे वो क्या होता है, इंजन हमारा ठंडा हो जाता है। Air Cooling System के बारे में महत्वपूर्ण बिंदु, अब इसके क्या क्या बिंदु हैं। एयर कूल्ड इंजन में सिलेंडर ब्लॉक एवं सिलेंडर हेड पर फिन्स बने होते हैं। फिन्स तो समझ रहे होंगे ना, जब गाड़ी वगैरह में देखा होगा फिन्स, आप तो नॉर्मली देखते भी होंगे, पता भी होगा फिन्स क्या होता है। इन फिन्स के कारण सिलेंडर व हवा का कॉन्टेक्ट एरिया बढ़ जाता है, जिससे कूलिंग अच्छी होती है। जाहिर सी बात है, जितना ज़्यादा हमारा एयर का कॉन्टेक्ट एरिया बढ़ेगा उतनी ज़्यादा वो गर्मी को एब्जॉर्ब करेगा अपने अंदर। जब जितनी ज़्यादा गर्मी एब्जॉर्ब करेगा तो इंजन तो ठंडा भी होगा हमारा, जब इंजन ठंडा होगा तो काम भी अच्छे से करेगा, हमारी गाड़ी हमारी मस्त चलेगी, माइलेज भी देगी, ठीक है ना। तो ये देखिए फिन्स ये होता है, आप देख लीजिए, देखा होगा ना अपने बाइक वगैरह में लगा होगा, आप देखना कि बाइक में जाके नीचे लगा रहता है, एग्जॉस्ट पाइप जो क्या था उसके ऊपर ही लगा होता है ये। तो ये देखिए ये रहा, इसी को बोलते हैं फिन्स, ये होता है ना एल्यूमिनियम फॉइल का होता है, फिन्स होता है ये, इसी को बोलते हैं फिन्स, ठीक है ना। तो इसी का प्रयोग हम करते हैं, जो बाइक वगैरह होते हैं, स्कूटी वगैरह में से यही लगा होता है, एयर कूल्ड सिस्टम ही होता है हमारा, ठीक है ना। अब इसके एडवांटेज क्या है, advantage of air cooling system, अब इसके फायदे क्या हैं, Air Cooling System के फायदे क्या हैं। रख रखाव सरल होता है, बिल्कुल ऐसा कोई ज़्यादा बड़ा मेंटेनेंस है ही नहीं, गाड़ी लगा हुआ फिक्स है हमारा, अपना आप साफ हो जाता है, अपना धुल जाता है, कोई दिक्कत ही नहीं है।
इसे पानी की जमने जंग लगने की संभावना नहीं होती। जंग कहाँ से लगेगा? जब एल्यूमिनियम का एल्यूमिनियम से जंग लगती है। और पानी कहाँ जमेगा? जब फिन्स बने हुए तो उसमें पानी रुकता ही नहीं है। जब रुकेगा तो जमे कहाँ से? साफ सीधी बात है। और क्या होता है, वाटर पंप, रेडिएटर आदि पार्ट्स नहीं उनसे बाहर मिलके होते हैं। अब रेडिएटर वगैरह क्या होते हैं, तो बड़े होते हैं, इनका प्रयोग हम हैवी व्हीकल्स में करते हैं। जो ट्रक वगैरह हो गए, कार वगैरह हो गई हमारी, बसेस हो गई, उनमें हम रेडिएटर का उपयोग करते हैं। ये बहुत बड़े भी होते हैं, महंगे भी होते हैं और भारी भी होते हैं, लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं है, ये बहुत हल्के भी होते हैं और इनका रेट कम भी होता है इनका, ठीक है ना। संरचना सरल होती है, अब देख लीजिए कितना ईजी है, ज़्यादा कठिन इसका मैकेनिज्म नहीं है, बहुत ईजी वे में देखो बना हुआ है ये, ठीक है ना। अब क्या है disadvantage of air cooling system. अब इसके नुकसान क्या है, अगर फायदे नुकसान भी है इसके अंदर, नुकसान देखो क्या है। शोर अधिक होता है, देखते हैं ना शोर करना, घड़घड़ आवाज़ आती है इसमें, शोर बहुत ज़्यादा करता है ये। एफिशिएंसी कम होती है, जाहिर सी बात है एफिशिएंसी कमी होगी, एयर के माध्यम चल रहा है तो एफिशिएंसी नहीं देगा हमको ये। कूलिंग स्पीड कम होगी, बिल्कुल होगी, ये तो निर्भर करेगा टेम्परेचर के ऊपर, हमारे वातावरण पर निर्भर करेगा ये। वातावरण के तापमान से कूलिंग स्पीड प्रभावित होती है, मैंने वो बताया नहीं। अब देखो जो लोग गर्म प्रदेश में रहते हैं, जो हॉट हॉट प्रदेश में रहते हैं, जहाँ का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा रहता है, तो वहाँ पे इतना इफेक्टिव नहीं है ये। तभी तो उनकी गाड़ी का माइलेज हमेशा कम ही रहता है। वो कहते हैं नहीं यार हमारी गाड़ी माइलेज बड़ा कम दे रही है, पेट्रोल बहुत ज़्यादा चल रहा है, डीजल बहुत ज़्यादा चल रहा है हमारी गाड़ी में, हैं। अब मैं वैसे बाइक तो सब पेट्रोल वाली ही होती है, तो बोलते हैं ना माइलेज हमारा बहुत कम आ रहा है। उसका रीजन यही होता है क्योंकि इंजन बहुत गर्म हो रहा है उनका, ठंडा ढंग से हो ही नहीं पा रहा है। जब ढंग से ठंडा ही नहीं होगा तो पेट्रोल ज़्यादा खाएगा ना, एफिशिएंसी ऑटोमेटिक कम हो जाएगी गाड़ी की। अब क्या है Water Cooling system, ये बहुत इफेक्टिव है और इसका बहुत ज़्यादा उपयोग किया जाता है, वास्ट लेवल यानी बड़े लेवल इसका उपयोग किया जाता है हैवी व्हीकल्स के अंदर, समझ लीजिए। तो Water Cooling system में पानी के द्वारा इंजन की गर्मी को अवशोषित करके वातावरण में छोड़ा जाता है, जिससे इंजन ठंडा होता है। तो मैंने आपको बताया था ना पानी की क्या होती है, विशिष्ट ऊष्मा बहुत ज़्यादा होती है, तो क्या होता है गर्मी अंदर ले लेता है और फिर बाहर छोड़ देता है वातावरण में। इससे क्या होता है इंजन हमारा ठंडा हो जाता है और इंजन हमारा सही काम करते रहता है, ठीक है ना। Water Cooling system में इंजन में वाटर जैकेट बने होते हैं। वाटर जैकेट यानी जिसको पानी डालते हैं, देखा ना ड्राइवर वगैरह जो ट्रक वगैरह होते हैं वो पानी डालते हैं उसके अंदर, ये कार वगैरह में, उसको बोलते हैं वाटर जैकेट, जिसमें हम पानी डालते हैं हम, ठीक है ना। इन वाटर जैकेट में पानी प्रवाहित होता है जो इंजन की गर्मी को अवशोषित कर लेता है एवं पानी गर्म हो जाता है। तो वही है, क्योंकि पानी क्या विशिष्ट ऊष्मा बहुत ज़्यादा है, तो जब वो इंजन में जाता है, इंजन से वो प्रोसेस होता है, वो सब मैकेनिज्म है पूरा उसके अंदर, जब वो जाता है तो सारी गर्मी इंजन की अपने अंदर ले आता है, उससे फिर वो गर्म हो जाता है, फिर उसे हेड में पंखे उनके लगे होते हैं, फिन्स वगैरह होते हैं, उन पर एयर मारी जाती है, उससे वो ठंडा हो जाता है, फिर वही पानी सर्कुलेट हमारा होते रहता है। और आजकल कूलेंट का उपयोग बहुत ज़्यादा किया जाता है। कूलेंट हरे रंग का एक लिक्विड होता है कूलेंट, ट्रक वगैरह में डालते हैं लोग, देखा है मैंने, कार में भी डाला जाता है कूलेंट हमारे, ठीक है ना। तो कूलेंट क्या होता है वैसे वो केमिकल रूप से देखा जाए, रासायनिक रूप से क्या होता है, एथिल ग्लाइकोल होता है वो, उसका प्रयोग हम करते हैं कूलेंट के रूप में, ठीक है ना। गर्म पानी को रेडिएटर में ले जाकर ठंडा किया जाता है। रेडिएटर देखे होंगे आपने, रेडिएटर भी होता है मेन जो ठंडा करता है, उसी में हम कूलेंट वगैरह का उपयोग हम करते हैं, ठीक है ना। अब देख लीजिए रेडिएटर क्या है, देखिए ये रहा रेडिएटर आपका, ये अब देखा होगा ना, बड़ी बड़ी गाड़ी देखा होगा रेडिएटर, कार वगैरह में, बसेस में, ट्रकों में ये रेडिएटर होता है, इसी में ये ठंडे के लिए ही लगाया गया है। और सबसे आगे लगा होता है, देखना आगे लगा रहता है ये गाड़ी के आगे, ठीक है ना। तो देखिए यहीं आप पानी डालते हैं, ये हमारा वाटर टैंक से पानी हम डाल देते हैं, ये सर्कुलेट होता है पूरा इंजन से होते हुए। देखो यहाँ से हीट निकल रही है, हीट को ऑब्जर्व करते हुए यहाँ पे आता है वापस, फिर यहीं पे आ जाता है वापस। देखिए फैन लगा हुआ है, ये फैन चलते रहता है, उससे पानी वहाँ ठंडा हो जाता है, फिर वही सर्कुलेट होता है, फिर ऐसी प्रोसेस हमारी चलती रहती है, ये साइकिल हमारी चलती रहती है, ठीक है ना। तो यही था इस कूलिंग सिस्टम में, ज़्यादा कुछ नहीं है। ncl में एलिमेंट्री नॉलेज है, तो एलिमेंट्री नॉलेज के हिसाब से आपको पढ़ाया जाएगा। वैसे भी ये इंजीनियरिंग का बहुत बड़ा चैप्टर है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग में ये, ठीक है ना। तो कल Engine Cooling System पर आधारित महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नों को हल करेंगे। तो कल हम इस पर बैठा हुआ क्वेश्चन हम करेंगे, थ्योरी मैंने आपको समझा दिया, बता दिया क्या है कूलिंग सिस्टम। अब कल हम इस पर बैठ क्या करेंगे, क्वेश्चन करेंगे, अच्छे अच्छे क्वेश्चन करेंगे जो कि आपके आगामी एग्जाम में आ सकते हैं और बहुत ज़्यादा संभावना है भी वो क्वेश्चन फंसेंगे आपके एग्जाम में। देखना मेरे चैनल से देखना, मुझे टारगेट लेके चल रहा हूँ कि मुझे अपने चैनल से मैक्सिमम लोगों का सिलेक्शन कराना है मेरे को, इसलिए मैं कंटेंट बहुत ढूंढ ढूंढ के छोटे में अच्छा करके समझा रहा हूँ ताकि आप अच्छे समझ सकें चीज़ों को, ठीक है ना। तो कल मिलते हैं एमसीक्यूज में, कल मैं आपको क्वेश्चन कराऊंगा। और जिन्होंने मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया अभी तक तो ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि जो नोटिफिकेशन वगैरह होते हैं, जो भी इन्फॉर्मेशन होती है वो मैं टेलीग्राम चैनल पर डाल देता हूँ और पीडीएफ वगैरह भी मैं वहीं पे देता हूँ। अगर आप पीडीएफ भी चाहिए होंगे नोट बनाने तो आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, मैं फ्री ऑफ कॉस्ट पीडीएफ देता हूँ, मैं कोई सा चार्ज नहीं लेता हूँ आप लोगों से, ठीक है ना। तो अपना मेहनत कीजिए, पढ़िए, कल मिलते हैं आपसे, ठीक है ना। Thank you.